हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे analog computer, digital computer और hybrid computer को। तो इन तीनों कंप्यूटर्स को समझेंगे, इनका मीनिंग क्या है, इनकी वर्किंग कैसी है और इन तीनों के बीच में डिफरेंस क्या है। इसके अलावा इस वीडियो के रिलेटेड दूसरे जितने भी टॉपिक हैं उसकी यहाँ पे आपको हेडिंग दी गई है। अगर आपको इनके बारे में जानना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक अवेलेबल है, आप उसे गो थ्रू कर सकते हैं। सबसे पहला है analog computer. Analog computer एक डिवाइस है जो कंटिन्यूस सिग्नल्स का यूज़ करती है किसी टास्क को परफॉर्म करने के लिए। इसका यूज़ किया जाता है voltage, pressure, electric current, temperature को मेजर करने के लिए और ये हेल्पफुल है टेक्नोलॉजी, रिसर्च और इंजीनियर जैसे फील्ड्स में। एग्जाम्पल्स के लिए analog computer जैसे कि थर्मोमीटर, स्पीडोमीटर, सिस्मोमीटर। सिस्मोमीटर क्या है? ये एक अर्थ को एक मेजरिंग इक्विपमेंट है। तो यहाँ पे आप इमेज देख सकते हैं इन सब की। ये थर्मोमीटर है, इसके साथ तो हम सब फ्रेंडली हैं। घर में ये इमरजेंसी के लिए रखा होता है, इन केस अगर किसी को फीवर हो जाता है तो थर्मोमीटर की हेल्प से आप उसे चेक कर सकते हैं। Then सिस्मोमीटर्स है, ये अर्थक्वेक के लिए यूज़ किया जाता है। स्पीडोमीटर है जो कि आप स्कूटी, बाइक, कार्स इन सब में देखते होंगे, जो कि स्पीड को मेज़र करता है कि आप कितनी स्पीड में किसी व्हीकल को चला रहे हैं। तो ये था हमारा analog computer. सेकंड है हमारा digital computer. Digital computer एक Digital सिस्टम है जो प्रोसेस करता है डेटा को बाइनरी नंबर्स में, क्योंकि computer सिर्फ अंडरस्टैंड करता है मशीन लैंग्वेज को, जो कि है ज़ीरो एंड वन। अब यहाँ पे आपको एक बात समझनी है, जब हम बात करते हैं analog computer की तो इसमें सिर्फ सिग्नल्स का यूज़ होता है, ठीक है। एंड यहाँ पे नंबर दिए गए हैं zero one two three four five six seven eight और उस पर एक कांटा है, मतलब सुई है, वो रिफ्लेक्ट करती है कि इस समय स्पीड कितनी है। तो अगर आप फोर्टी की स्पीड पे जा रहे हैं तो यही कांटा आपको यहाँ पे फोर्टी की स्पीड पे दिखाई देगा। अगर आप सिक्सटी की स्पीड पे हैं तो यही कांटा आपको सिक्स यहाँ पर सिक्सटी की स्पीड पे दिखाई देगा। लेकिन जब हम बात करते हैं Digital Computer की तो इसमें आपके बाइनरी नंबर्स आते हैं, जो कि मशीन लैंग्वेज है और जो ज़ीरो एंड वन को अंडरस्टैंड करती है। Computer आपका सिर्फ ज़ीरो एंड वन को समझता है। आप किस लैंग्वेज में computer को कमांड देते हैं, चाहे वो हिंदी है, इंग्लिश है, स्पेनिश है, उसे फ़र्क नहीं पड़ता है। Computer सिर्फ ज़ीरो एंड वन को समझता है। ये आप हैं जो उसे कमांड देते हैं अपनी लैंग्वेज में, लेकिन बैकग्राउंड में ये सारा काम ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में होता है। तो इसीलिए Digital Computer आपका एक Digital सिस्टम है जो प्रोसेस करता है डेटा को computer की अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में, जो कि है ज़ीरो एंड वन।
तो इसमें यूज़र जो इनपुट देता है और computer जो आउटपुट देता है वो ह्यूमन लैंग्वेज में होती है, लेकिन बैकग्राउंड में जितने भी प्रोसेस होती है वो सारी मशीन लैंग्वेज में हो रही होती है, जो कि है ज़ीरो एंड वन। इसलिए ये computer और ह्यूमंस को कम्युनिकेट करने में हेल्प करता है। तो यहाँ पे एग्जांपल से समझते हैं Digital Computer को। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो डेटा या इन्फॉर्मेशन जो आपको दी गई है किसी भी डिवाइस में, वो आपको Digital फॉर्म में दी गई है। अगर आप अपने computer में भी काम करते हैं वो तो अपने आप में एक Digital Computer है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिकली उस पर सारा काम हो रहा है ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में। एंड अगर आप कैलकुलेटर यूज़ करते हैं तो ये भी एक Digital कैलकुलेटर है, आपकी Digital वॉच है। अब आपने एक analog वॉच भी देखी होगी जिसमें कांटे होते हैं, नंबर होते हैं, वो आपकी एक analog है। और जब यही आप Digital फॉर्म में आ जाते हैं तो वो एक Digital Computer बन जाता है। तो इसकी एक एग्जांपल्स हैं laptop PC, digital clock, digital weight machine, smartphone, ATM, calculator, ये सब आपके Digital Computer हैं। नेक्स्ट थर्ड है hybrid computer. Hybrid computer combination है analog computer और Digital Computer का। Analog computer जहां पर कम्प्लेक्स एनालिसिस को कर सकता है, वहीं Digital Computer लॉजिकल और न्यूमेरिकल एनालिसिस के लिए सबसे बेस्ट माने जाते हैं। पैकार्ड बेल, जो कि एक Dutch based computer manufacturing company थी, उसने डिज़ाइन किया था सबसे पहला hybrid computer 1961 में, जिसका नाम था हिकम्प 250। तो ये है वर्ल्ड का फर्स्ट hybrid computer हेकम्प 250। पैकार्ड बेल कंपनी ने इसे रिलीज़ किया था 1961 में। तो राइट साइड में यहाँ इसकी एक इमेज दी गई है, आप इसे देख सकते हैं। ये था सबसे पहला hybrid computer. यहाँ आप एग्जांपल देख सकते हैं hybrid computer की। सबसे पहले ही है आपकी मॉनिटरिंग मशीन, जो कि है आईसीयू, देन अल्ट्रासाउंड मशीन या ईसीजी या फिर डिफेंस सिस्टम। तो ये सारे आपके एग्जाम्पल हैं hybrid computer के। अब यहाँ पे देखिए, एक तरफ analog वे में आपको रिप्रेजेंट किया जा रहा है सब कुछ, और वहीं दूसरी ओर आपको Digital वे में भी सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। सेम यहाँ पे analog वे में और Digital वे में आपको सारी इन्फॉर्मेशन या डेटा प्रोवाइड किया जा रहा है। आपने डिफेंस सिस्टम में रडार सिस्टम देखा होगा, तो रडार में आपको एरिया बताता है कि कौन सी चीज़ है, कहाँ पे है, वो आपको पॉइंट आउट करता है। इसके साथ ही आपको साइड में एंगल्स, रोटेशंस, कौन सी साइड है, ये सब बताया जाता है Digital फॉर्म में। तो ये सारे कॉम्बिनेशन है analog और Digital Computer का hybrid computer. तो ये था analog, Digital और hybrid computer का मीनिंग और उनका डिफरेंस।
वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपके किसी भी टॉपिक के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं वहीं आपको रिप्लाई करके या फिर उस पर एक अलग वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसी तरह की हर अपडेट के लिए student notes channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.